Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, मैं physical education की चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट MCQs का प्रैक्टिस करा रही हूँ, जिसमें से चैप्टर चल रहा है anatomy and physiology. उससे टॉपिक है पाचन तंत्र यानी Digestive system. इससे रिलेटेड वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये दोस्तों। ये anatomy physiology का ये पच्चीसवां पार्ट है। और दोस्तों सभी क्वेश्चन आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। एंड यदि आप physical education के किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाह रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है, वो भी बिल्कुल फ्री में। एंड हंड्रेड से ज़्यादा videos previous year MCQ question के भी बनाए गए हैं। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। तो क्वेश्चन है, मांड यानी स्टार्च क्या है? ऑप्शन है प्रोटीन, वसा, हार्मोन, कार्बोहाइड्रेट। तो मांड यानी स्टार्च क्या है दोस्तों? कार्बोहाइड्रेट है, ठीक है। और स्टार्च को माल्टोज में कौन बदलता है? तो मुंह में पाया जाने वाला लार से जो टैलिन नामक एंजाइम निकलता है वह स्टार्च को माल्टोज में बदलता है, यानी कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है। नेक्स्ट है, ट्रिप्सिन का स्रावण किनसे होता है? तो दोस्तों ट्रिप्सिन का स्रावण अग्नाशय यानी कि Pancreas में होता है। Pancreas में एमाइलेज, लाइपेज, ट्रिप्सिन एंजाइम स्रावित होती है, जिसमें से एमाइलेज कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में बदलता है, लाइपेज वसा को फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में बदलता है, और ट्रिप्सिन जो होता है वह प्रोटीन को अमीनो एसिड में बदलता है। नेक्स्ट है दोस्तों, ग्लाइसिन होता है, क्या होता है? एंजाइम, अमीनो अम्ल, हार्मोन, वसा अम्ल, क्या होता है? तो ग्लाइसिन दो, दोस्तों वह क्या है? अमीनो अम्ल है। जैसा कि दोस्तों अमीनो अम्ल यानी कि प्रोटीन जो होता है हमारे शरीर में जाकर के अमीनो अम्ल में बदल जाता है। यह अमीनो अम्ल बीस से बाईस प्रकार की होती हैं। दो प्रकार की, जैसे कि एक आवश्यक यानी इसेंशियल अमीनो एसिड होती है, एक नॉन इसेंशियल यानी कि एक आवश्यक होता है जो एसेंशियल होता है वह भोजन से प्राप्त होता है, और जो नॉन एसेंशियल होता है जो तेरह अमीनो एसिड आते हैं वह शरीर स्वयं निर्माण करता है भोज्य पदार्थों के पाचन के बाद। तो जो इसेंशियल अमीनो एसिड होता है उसमें नौ अमीनो एसिड आते हैं, ये भोजन से प्राप्त होते हैं, जैसे कि leucine, isoleucine, lysine, methionine, phenylalanine, threonine, valine, tryptophan, histidine, ये सब होते हैं इसेंशियल अमीनो एसिड। तो यहाँ पे ग्लाइसिन क्या होता है दोस्तों? अमीनो अम्ल होता है यानी कि अमीनो एसिड। नेक्स्ट है, अमीनो अम्ल का अवशोषण कहाँ होता है? तो दोस्तों कार्बोहाइड्रेट अमीनो अम्ल, इन सभी का अवशोषण होता है रसांकुर तथा रुधिर में, यानी कि विलाई एंड ब्लड वाहिनियां में। जैसे कि हमारी छोटी आंत यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन में घाटीनुमा आकृति होती है जिसे विलाई कहते हैं या हिंदी में उसे रसांकुर कहते हैं। उसमें रुधिर वाहिनियां होती हैं जो हमारे भोजन भोजन से यानी पोषक तत्व, जो पोषक तत्व होते हैं उन सबको ऑब्जर्व करता है या अवशोषण करता है। नेक्स्ट है दोस्तों, ऐसे अमीनो अम्ल जो जंतु शरीर में संश्लेषित नहीं होते कहलाते हैं, यानी कि क्या कह रहा है ये, ऐसे अमीनो अम्ल जो शरीर में नहीं बनता वो क्या कहलाते हैं, वह कहलाते हैं इसेंशियल अमीनो अम्ल, यानी कि तात्विक अमीनो अम्ल, यानी आवश्यक अमीनो अम्ल जो भोजन से प्राप्त होता है। नेक्स्ट है क्षुद्रांत, यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन यानी छोटी आंत की भीतरी दीवार लंबवत तथा सर्पित मुंडेरों के रूप में उभरी होती है, जिन्हें कहते हैं वेलुली कार्निवेंटीज। नेक्स्ट है दोस्तों, चबाते समय भोजन छोटे छोटे टुकड़ों में कट जाता है। इसकी मुख्य उपयोगिता होती है, तो इसकी मुख्य उपयोगिता होती है कि एक लुगदी बन जाता है एकदम छोटे छोटे टुकड़ों में, जिससे हमारे ग्रास नली से भोजन आराम से चला जाता है आमाशय में, यानी कि भोजन के तल को बढ़ाने के लिए इसका उपयोगिता है। नेक्स्ट है, पाचन के समय अम्लीय माध्यम में बोलस को कहते हैं, तो इसको कायम बोला जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, अपच भोजन में दुर्गंध एवं विषैले पदार्थ किससे बनते हैं? तो यह बनता है बृहदांत के बैक्टीरिया से, ठीक है। बृहदांत यानी कि जो बड़ी आंत होता है उसके बैक्टीरिया से बनता है, ठीक है। नेक्स्ट है, पॉलीसेकेराइड का मोनोसेकेराइड में परिवर्तित कौन करता है दोस्तों? तो इसको परिवर्तित करता है एमाइलेज। नेक्स्ट दोस्तों, आंत्र में पीएच होता है, आंत यानी कि जो आंत में एंजाइम निकलता है एस्टरेज, सुक्रोज, माल्टोज, ये सब, इसमें इसका जो पीएच वैल्यू कितना होता है, तो पीएच उसका, क्योंकि आंत्र से जो एंजाइम निकलता है वो क्षारीय होता है। क्षारीय जैसे कि पीएच जो होता है दोस्तों वह उदासीन, क्षारीय, अम्लीय तीन प्रकार का होता है। जो एक से लेकर सात से कम होगा वो अम्लीय होगा, सात आपका उदासीन होगा और सात से ज्यादा जो पीएच होगा वो क्षारीय होगा। ये आप ध्यान में रखिएगा। तो आंत्र जो होता है, आंत्र में जो एंजाइम निकलता है वो क्षारीय होता है, तो ये सात से ज्यादा होगा, यानी कि सात से आठ होता है पीएच आपका आंत्र में। नेक्स्ट है, अग्नाशयी रस किसके पाचन में सहायक होता है? तो अग्नाशय में एमाइलेज, लाइपेज, ट्रिप्सिन एंजाइम निकलता है। एंजाइम कार्बोहाइड्रेट, एमाइलेज कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है, लाइपेज वसा का पाचन करता है और ट्रिप्सिन जो है प्रोटीन का पाचन करता है। तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन तथा वसा, इन तीनों का पाचन करता है अग्नाशयी रस। इसलिए अग्नाशयी रस को पूर्ण पाचक रस भी बोला जाता है।
नेक्स्ट है रसांकुर यानी कि विलाई के बीच स्थित लीवर कुहन की दरारें स्रावित करती हैं। क्या स्रावित करती है? विलाई जो हमारे पोषक तत्वों को ऑब्जर्व करता है, अवशोषण करता है, जो छोटी आंत में पाया जाता है, वह उसमें लीवर कुहन की दरारें पाई जाती है। क्या स्रावित करता है? सुक्कस एंटेरिकस। क्या स्रावित करता है? सुक्कस एंटेरिकस। नेक्स्ट है, मनुष्य के रुधिर में शर्करा की सर्वाधिक मात्रा कब होती है? दोस्तों जब तुरंत भोजन के तुरंत बाद जो होता है वो शर्करा के हमारे शरीर में सबसे ज्यादा मात्रा होती है, यानी कि ग्लूकोज की। नेक्स्ट दोस्तों, भोजन अंतर्ग्रहण के बाद क्रमाकुंचन, पेरिस्टेलिसिस तथा आमाशयिक व आंतरीय स्रावण का नियंत्रण किसके द्वारा होता है? तो ये दोस्तों भोजन का पचना, क्रमाकुंचन गति, अंतर्ग्रहण, ये सभी होते हैं परानुकंपी तंत्रिका तंत्र यानी पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम के द्वारा। और जब आपका क्रोध आता है और भयावह स्थिति होती है उस समय अनुकंपी तंत्रिका तंत्र एक्टिव रहता है। नेक्स्ट है दोस्तों, मांड का पाचन कहाँ होता है? मांड यानी कि स्टार्च यानी कि कार्बोहाइड्रेट का पाचन कहाँ होता है? तो आपको ध्यान में रखना है कि जो कार्बोहाइड्रेट का पाचन होता है हमारे मुख से ही प्रारंभ हो जाता है। मुख में हमारा टायलिन एंजाइम करता है। उसके बाद जाता है हमारा अग्नाशयी रस मिलता है आपका वहाँ ड्यूडेनम में, यानी छोटी आंत के पहले भाग में, तो वहाँ आपका पाचन होता है। तो यहाँ पे इस ऑप्शन में आपका सही हो जाएगा मुख गुहिका तथा ड्यूडेनम, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है दोस्तों, हमारे शरीर में ऊर्जा का संचय कहाँ होता है? जो भी ऊर्जा होता है हमारे यकृत में संचय होता है और मांसपेशियों में संचय होता है। Option number C, A and B दोनों। नेक्स्ट है दोस्तों, हमारे शरीर में ऊर्जा का संचय किस रूप में होता है? तो वसा के रूप में, प्रोटीन के रूप में, विटामिन के रूप में, ग्लाइकोजन के रूप में। तो किसके रूप में हमारे शरीर में वसा का संचय होता है? तो ग्लाइकोजन। ऊर्जा का संचय किस रूप में होता है? तो ग्लाइकोजन के रूप में। ऊर्जा को हमारे शरीर में संरक्षित करके रखने वाले कारकों का नाम बताइए। तो ऊर्जा को हमारे शरीर में संरक्षित करके कौन रखता है? एटीपी। जब हम कोई कार्य करते हैं तो यही एटीपी हमको ऊर्जा देता है जिससे हम कार्य कर पाते हैं। जब ये समाप्त हो जाता है तो हमको थकावट होने लगता है, यानी लैक्टिक एसिड का निर्माण होने लगता है मांसपेशियों में। नेक्स्ट दोस्तों, हमारे शरीर में डायफ्राम पेशी कहाँ पाई जाती है? जैसा आपकी सबको पता है, डायफ्राम पेशी फेफड़ों के नीचे पाई जाती है। इसी डायफ्राम पर फेफड़े जो है वो खड़ा रहता है। मानव के शरीर में ग्रसनी का संबंध कितने अंगों से होता है? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, छह अंगों से। नेक्स्ट है, मनुष्य के शरीर में श्वास नली किस वक्षीय कशेरुका के पास जाकर दो भागों में बट जाती है दोस्तों? तो यह वक्षीय कशेरुका छठवीं वक्षीय कशेरुका, जैसे कि वक्षीय कशेरुका थोरेसिक जो वर्टिब्रा होता है वो बारह होती है, जिसमें छठवें वर्टिब्रा के पास जाकर के जो श्वास नली दो भागों में बढ़ जाती है। नेक्स्ट है दोस्तों, मुंह में कितनी जोड़ी लार ग्रंथि पाई जाती है? तो मुंह में तीन जोड़ी लार ग्रंथि पाई जाती है, तीन जोड़ी एक तरफ और तीन एक तरफ, तीन एक तरफ, ठीक है, तीन जोड़ी यानी कुल छह। वैसे पूछेगा तो कुल छह जोड़ी में पूछेगा तो तीन। सबसे बड़ी लार ग्रंथि होती है पैरोटिड ग्रंथि। जैसे कि लार ग्रंथि तीन जोड़ी कौन, लार ग्रंथि तीन जोड़ी कौन कौन सी पाई जाती है? पैरोटिड ग्रंथि, सबमैंडिबुलर ग्रंथि, सबलिंगुअल ग्रंथि, यानी ये तीन ला, तीन जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, इसी लार ग्रंथियों में जो है टायलिन नामक एंजाइम निकलता है। नेक्स्ट है मनुष्य में टायलिन एंजाइम कहाँ पाया जाता है दोस्तों? तो लार में। नेक्स्ट है मानव में स्वाद कलिका कहाँ पाई जाती है? तो स्वाद कलिका है जैसा आप सबको पता है हमारे जीभ में पाई जाती है। नेक्स्ट है हमारे शरीर का मुख्य पाचन अंग कौन सा है दोस्तों? तो मुख्य पाचन अंग होता है हमारा छोटी आंत, क्योंकि संपूर्ण पाचन आपका छोटी आंत में होता है, पाचन का प्रारंभ जो है मुख से होता है। तो एक व्यक्ति में इंसीजर दांतों की संख्या कितनी होती है दोस्तों? हमारे दा, हमारे दांत जो है चार प्रकार के होते हैं, इंसीजर, केनाइन, प्रीमोरल, मोरल। इसमें से इंसीजर ऊपर में सोलह, जैसे कि ऊपर सोलह नीचे सोलह, सोलह दूना बत्तीस, ठीक। तो ऊपर में आपका इंसीजर चार, केनाइन दो, प्रीमोरल चार और मोरल छः। इस प्रकार ऊपर नीचे दोनों मिला के पूछ रहा है तो ऊपर जो है जैसे कि चार पाया जाता है तो ऊपर नीचे दोनों मिलाकर इंसीजर कितना हो गया आठ, ठीक है। नेक्स्ट है एक प्रौढ़ मनुष्य के मुख में प्राय दांतों की संख्या कितनी होती है? तो कितनी होती है? बत्तीस। नेक्स्ट है अठारह साल के व्यक्ति में दांतों की संख्या कितनी होगी है? अट्ठाईस। नेक्स्ट है मानव के दांतों के कोष्ठ में क्या पाए जाते हैं दोस्तों? इसमें तंत्रिका सूत्र, कोशिकाएं, रक्त कोशिकाएं सभी पाई जाती है। उपयुक्त सभी आपका सही होगा। नेक्स्ट है दोस्तों मानव, नेक्स्ट है पैरोटिड ग्लैंड कहाँ पाई जाती है? तो कहाँ पाई जाती है पैरोटिड ग्लैंड? जैसे कि हमारी लार ग्रंथियां तीन होती है, पैरोटिड, सबमैंडिबुलर, सबलिंगुअल। तो पैरोटिड ग्लैंड कहाँ पाई जाती है? हमारे मुख में पाई जाती है। नेक्स्ट है दोस्तों मनुष्य की लार में जल कितने परसेंट होता है? तो मनुष्य की लार में निन्यानवे पॉइंट फाइव परसेंट जल होता है, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है टैनिन एंजाइम स्टार्च को किसने प्रेरित करता है दोस्तों? तो स्टार्च को यह किसने प्रेरित करता है टैनिन एंजाइम? तो क एंड ए एंड सी दोनों, ये माल्टोज और डेक्सट्रिन में। जैसे दोस्तों लार में कौन सा लवण पाया जाता है? सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, उपयुक्त सभी। तो उपयुक्त सभी लवण पाए जाते हैं हमारे लार में।
नेक्स्ट है, मनुष्य की आइसोफेगस की लंबाई कितनी होती है? तो आइसोफेगस यानी कि ग्रास नली की लंबाई 9 से 10 इंच होती है, यानी कि 25 सेंटीमीटर। नेक्स्ट है, गैस्ट्रिक जूस कहाँ पाया जाता है? तो यह आमाशय में पाया जाता है, जिसमें HCl and pepsin, rennin, gastric lipase आदि एंजाइम निकलते हैं। नेक्स्ट है, भोजन का आमाशय में पहुंचने के पश्चात कितनी देर में रासायनिक प्रक्रिया शुरू हो जाती है? तो दोस्तों जो ही हम भोजन लेते हैं त्यो जब तुरंत भोजन जाता है आमाशय में, तुरंत रासायनिक प्रक्रिया शुरू हो जाती है तुरंत। तो दोस्तों आई होप कि सभी क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे। दोस्तों जो भी डाउट होगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कि दोस्तों जो भी आपको टॉपिक चाहिए या जो भी डाउट हो उसे ज़रूर बताइए। एंड दोस्तों यह anatomy physiology का सीरीज चल रहा है, इसके सभी सीरीज को पूरा करने के बाद सभी खेलों के एक एक करके मैं पूरे डिटेल में एक MCQs क्वेश्चन बनाऊंगी। तो बस लगे रहिए मेरे चैनल पे। दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।